Modi सरकार अगले हफ्ते 13 मार्च यानी मंगलवार को कैबिनेट बैठक करने वाली है। ये बैठक प्रधानमंत्री के निवास 7 लोक कल्याण मार्ग पर दोपहर 12 बजे आयोजित होगी। माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव 2024 के लिए आचार संहिता लागू होने से पहले ये मोदी सरकार की आखिरी बैठक होगी। वहीं इस बात के भी कयास लगाए जा रहे हैं कि 13 मार्च के दिन ही लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का भी ऐलान हो सकता है। इन तारीखों के ऐलान के साथ ही आगामी लोकसभा चुनाव के लिए आचार संहिता लागू हो सकती है, जो चुनाव होने तक जारी रहेगी। बता दें, आचार संहिता का आम आदमी पर तो ज़्यादा असर नहीं पड़ता है, लेकिन इस दौरान कुछ चीज़ों पर रोक ज़रूर लगा दी जाती है। जैसे मौजूदा सरकार नए ऐलान या किसी परियोजना को शुरू नहीं कर सकती है। हालांकि मौजूदा परियोजनाएं चलती रहेंगी, लेकिन नई परियोजनाएं और कामकाज पर पाबंदी रहती है। वहीं आपको बता दें कि कई मीडिया रिपोर्ट्स में सूत्रों की माने तो चुनाव आयोग कई राज्यों में चुनावी तैयारियों का जायजा ले रहे हैं और 13 मार्च तक इसके पूरे होने की भी संभावना है। चुनाव आयोग के वरिष्ठ अधिकारी राज्यों के चीफ इलेक्टोरल अधिकारियों के साथ लगातार बैठक कर रहे हैं। 13 मार्च को होने वाली बीजेपी की इस बैठक में कई अहम फैसले हो सकते हैं। बैठक के दौरान भारत को 2047 तक विकसित राष्ट्र बनाने के रोड मैप पर चर्चा की जा सकती है। इसे लेकर बैठक में एक प्रेजेंटेशन भी दिया जा सकता है। इससे पहले कैबिनेट बैठक में पीएम मोदी ने सभी कैबिनेट मंत्रियों से अपने अपने मंत्रालयों का अगले 100 दिनों का रोड मैप बनाने को कहा था। मंत्रिपरिषद की बैठक में सभी मंत्रालयों के सचिव भी मौजूद रहेंगे। हालांकि बैठक से एक दिन पहले बीजेपी ने लोकसभा चुनाव के लिए अपने 195 उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की है। इस लिस्ट में 4 मंत्रियों का टिकट काट दिया गया है। इनमें विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, श्रम और रोजगार राज्य मंत्री रामेश्वर तेली, सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत्री प्रतिमा भौमिक और अल्पसंख्यक मामले के राज्य मंत्री जॉन बराल शामिल हैं। वहीं इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 मार्च को सुषमा स्वराज भवन में कैबिनेट की बैठक की थी। इसमें उन्होंने सभी मंत्रियों को विवादित बयानबाजी से बचने और ज़्यादा बोलने से परहेज करने का सुझाव दिया था। उन्होंने कहा कि जो भी बोले सोच समझ कर बोले। उन्होंने अपने मंत्री परिषद के सदस्यों को डीप फेक से सतर्क रहने के लिए कहा। पीएम ने कहा कि अगर आपको बोलना है तो सरकार की योजनाओं पर बोलें, विवादित बयानबाजी ना करें।